रुद्वाली विधान सबा पहुँचे दिल्ली के मुख्य मंत्री अर्विंद के जिर्वाल आम आद्मी पार्टी के पक्ष में जन्यता से वोट की अपील की मंगलवार को बस्ती जन्पत के रुद्वाली विधान सबा के बुद्धी वाजार में आम आद्मी पार्टी के मुख्य मंत्री अर्विंद के जिर्वाल ने एक जन्सबा की जिसमें उन्होंने सिक्षा स्वास्त सुरक्षा आदी को लेकर दिल्ली में हुए कारियों पर प्रकास डालते हुए लोगों से बस्ती विधानसवा के पांच प्रत्याशी को जितानी की अपील की उन्होंने कहा कि अगर आप चाते हो दिल्ली की तरह यहां भी स्कूल अस्पताल सड़के आदी बने तो आमादनी पार्टी की सरकार बनाए हम आपको विश्वास दिलाते हैं कि दिल्ली की तरह यहां भी विकास होंगे उन्होंने बीजेपी योगी को घेटे वे कहा कि पांच वर्षों में सिर्फ धोका ही दिया है इन्होंने पांच वर्षों में एक भी अस्पताल स्कूल नहीं बनाये हैं उन्होंने अपने 15 मिनट के भाश्चर में भाजपा कॉंगरेस सहीद अन्य पार्टियों पर जम कर पाइटी के मुखिया दिल्ली सरकार के मुखिमंत्री अर्विन केजी वाल जी जनसभाव को अभी थोड़ी में समोजिद करने वाले हैं हमारे पीछे आप सामने देखे मंच बना हुआ है यहां से अर्विन केजी वाल जी लोगों को समोजिद करेंगे और यहां कि आये ऐसे में आम आदनी पाइटी कितना कुछ खिलापाती है उत्यप्रजिस में क्या कुछ कर पाती है यह जन्ता दौरपता होगा लेतागण है इनसे हम जानना चाहेंगे इस सबाह को लेकर सर क्या नाम है आपका मेरा नाम है दीसी दूबे ब्यापार कोष्ट परभारी बस्ती जन्ता मैं आज यो देख रहा हूं कि इतना बड़ा हुजूम रुदोली की धर्टी पर पहली बारा आया है इतना बड़ा हुजूम पिना जात्पाद भेदभाव के सभी जातियों के लोग यहां जमा पड़ कि अभी कुछ ही चाड़ों में आएंगे उन ही की इंतजारी में एक आवाम पूरा भरा भरा है कितनी भीड होने वाली है अभी रहेंगे जो होने चाहिए आपकी नजर में यहां कि अस्थानी मुद्दे जैसा कि लोगों ने बताया कि गटे का भुकतान और यहां की जो समस्था है विजली पार्टी को कहा चैन पाते हैं आप हमारे पास कोई जाती ओट नहीं है हमारे पास कभी बर्गु का ओट है और लोगों के पास जाती ओट रहता है लेकिन आप आदी पार्टी के पास कोई जाती ओट नहीं है इनका सभी ओट है इनका पूरा ओट ही है जाकर राशुबार बर्मा नाम है मेरा यहांट में रहा है कि हमारी आदवी पार्टी का जनता लहराएगा निच्छे तो तोर से और बिना मेरे समर्थान का किसी कर सरकार नहीं बन सकती है यह कारिसान परिषान हो जाता है किसानों की गिजली माप नउजवानों के लिए रोजगार हर साल 10 साल 10 लाक का रोजगार और पर जो अच्छारा साल के ऊपर की महिलाएं होंगी उनको हम ये थज्यार रूपया अपनी पाइटी आने पर प्रतेक महिला को दिया जाएगा ये नारी ससक्ति करण की बात होगी आगामी दस्मार को पता चलेगा कि वो जनता आम आदमी पाइटी अर्भिन केजीवाल को चपतिस में कितना मजबूत करना चाहेगी लेकिन अगर हम बात करें दिल्ली के काम हुए हैं वो अभूत्पूर के काम हुए हैं उनकी आज राश्चिय सरते लेकर अंतराश्चिय सरते भी भी तारिफ हो रही है बात करें मोहला क्लिनिक की, बात करें चिकिस्टा बेवस्ता की, बात करें सिच्छा बेवस्ता की, बात करें कि प्राइबेट स्कूलों की और बात करें उन स्कूलों में जो सरकारी स्कूल तो इसमें जो सुधार किया गया है, सोधिकरन किया गया है, वह भी काबले तारिफ है अब देखना ये है कि आम जंता क्या फैसला करती इसका अगामी पता जस मार्ट को बालू चलेगा तो इन सारी चीदों से जो आज एक समस्या बहुत बड़ी बेरोजगारी की उत्पन हुई है, उसका कारण है कि टेक्निकल एजुकेशन तो है और उसको उटलाइज करने के लिए कुछ सोर्सेज नहीं है, और क्योंकि हम लोग हमेशा एक अगरिकुल्चर बैकराउंड से रहे तो उस माइगरेशन को रोख के अपने देश के लिए, अपने प्रदेश के लिए, अपने छेत्र के लिए बहतर काूँ है, जो आज ये बड़ी सभा हुई है, ये जो बड़ा समुत्र बना है, ये कहीं न कहीं फिछले दो महीनों से हर गाउं में जाके जो चोटी-चोटी गुंदे उखटी के गए थी, आज उसी का कारण है कि ये समुत्र जैसा एक कारिकरम आपको देखें, तीदी फाइट अपी किसे हैं, हम लोग की फाइट हर उस राजनेतिक दस है, जिसने कहीं न कहीं, पिछले दस सालों में जब शेत्र का आकलन किया, लोगों का आकलन किया आम आदमी पार्टी को अच्छा समर्थन मिल रहा है, मैं पिछले दो दिन से उत्रपरदेश में घूम रहा हूँ, और मैं देख रहा हूँ कि बीजे पी और योगी जी और मोधी जी केवल और केवल गाली गलोच की राजनेतिक कर रहे हैं, गाली गलोच क्यों करनी पड़त रोजगार इनके नाम पे वोट मांग रहा हूं क्योंकि मैंने ये काम किये हैं इन लोगोंने अभी काम किये होते कुछ भी काम किये होते तो योगी जी आखे कहते हैं मोदी जी कहते हमने ये काम करें आगे भी आगे भी ये काम करेंगे लेकिन उन्होंने कोई काम ने किये इसल हम हैं Express News भारत आईए हमारे साथ जुड़ने के लिए संपर करें